नमस्कार मैं आगेश आपका फिर से एक बार सौगत करता हूँ स्टार अपेक्स नूज में आज राज्यबर में हस्ट का रिजर्ट गोशित हो चुका है इसी के साथ हर बार की तरह इस बार भी लड़कियों ने अवल स्थान प्राप्त करके अच्छे गुनों से उत्तिरन हुई है आज हम बात करेंगे महाराष्टर की उपर अजदनी नाकपूर के ग्रामी शेत्र बुट्टीबुरी से बुट्टीबुरी के एक ऐसे ही गरिप माध्यम परवार से आई शूबा खेतान इन्होंने बुट्टीबुरी परिशर में टॉप किया हम इसे बातचित करके उनसे जानेंगे कि उन्हें इस परिक्षा के लिए क्या कटोर परिशम के आपका सबसे पहले सबसे पहले आपको आपके माता पिता और आपको इसके लिए अभिनंदन आप बुट्टीबुरी परिशर में टॉप आयो आपने 94 परसेंटेज लिया है आपने ये सब मसलब कईसे और कईसे लग रहा है आपको इसके बारे में उम्मीद थी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है एंद मुझे अच्छा लग रहा है आपको इसके लिए अपने कितने परिशन आपने इसके लिए मैंने कोई रूशन नहीं लगाई थी सिर्फ हम लोग कॉलेज से ही हमको सब मिलता था अब भविश्य में क्या करना चाहते हो बविश्य का कुछ नहीं है अब देखते हैं आगे क्या होता ह अच्छा आपका बागे श्बशर्ट के लिए क्या मैसेज हो जिनका रियुक लिए जो आगे की जियुक फिस्तसं की थे हैं और जो मिरें बच्चे हैं उनको यह हैझा कैना चाहोंगा कि हमेशा अपना 100% दे 100% दे आप आपके सफलता का शरय किसे देते हैं? माता, पीता या शिक्षक गंस मैं मेरे सभी बड़े लोगों को देती हूं सबसे पहले 24 सार को देना चाहूंगी क्योंकि उन्होंने बहुत सपोर्ट किया था आपको हमेशा अच्छा पिसलिटीज मिलेगी उसको एद मोहिस सर ने भी बहुत सपोर्ट किया मेरे सभी टीचर्स ने और मेरे ममी पापने भी मेरा बहुत साथ दिया मतलब उन्होंने यह था कि जैसा आएगा हमें एक्सेप्ट होगा बस आप अपना अच्छा दो मतलब इतना साथ उन्हों से बात करेंगे आपको ऐसा लग रहा है आपकी बेटी ने आपके बुट्टी-बुरी परिशर में टॉप किया है था बहुत अच्छा लग रहा है था उमीद थी आपको इस परसेंटेश की उमीद हमको इसकुल के तब सरह आपको बहुत अच्छा उमीद था इसकुल वाले टीचर लोग बहुत अच्छा उमीद लाएंगे और वो करेंगे जो सब की है वही हमारी भी है बहुत अच्छा किये और सब क्यों बहुत धन्यवाद की मेरी बेटी को इतना आगे बढ़ाने में हमारा सपूर किये यह थी सुबा खेतान बुट्टीबुरी परिशर में इन्होंने 94 परसेंटेज लेके कॉमर्स टीम में और बुट्टीबुरी परिशर में टॉप है इनको सबी के तरफ से हर्दिक शुपकामना है और जो भी विद्यारतिगर मुझे देख रहे हैं सुन रहे है उत्तिर्न एक्जाम यह आखरी रास्ता नहीं रहता है एक्जाम आने वाली परिक्षा के लिए तैयारी कीजिए महिनत कीजिए और अपनी गरूर जेप मतलब आपका जो आस्माने आपके लिए खाली है इसी के साथ बिदाई लेता हूँ धन्यवाद